फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम एंटोन चेखव की एक बहुत ही शानदार शॉर्ट स्टोरी the bet के ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस एमसीक्यू यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की स्टडी करेंगे। फ्रेंड्स, अदर वीडियोस के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं और आप चैनल की प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कर लें। फर्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of the bet? The bet के लेखक कौन हैं? A Premchand, B doctor Rana S P Singh, C Anton Chekhov, D John Galsworthy. तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि द बेट के ऑथर एंटोन चेखव हैं। नेक्स्ट है, Anton Chekhov belong to. Anton Chekhov कहाँ से बिलोंग करते थे, यानी कहाँ के रहने वाले थे? A France, B America, C Russia, D Poland. तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि एंटोन चेखव रशिया से ताल्लुक़ रखते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Anton Chekhov was born on. Anton Chekhov का जन्म हुआ, तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है क्योंकि उनका जन्म 17 जनवरी 1860 में हुआ था। नेक्स्ट वन है, during the first year of imprisonment the lawyer in the bet. The bet story के अंदर लॉयर ने कारावास के पहले दिन किया, पहले साल में किया। A suffered terribly, B enjoyed happily, C ate heavily, D listened to music. तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है क्योंकि उसने पहले साल सिर्फ गाने सुने। नेक्स्ट है, how old was the lawyer when he took the bet. Lawyer कितने साल का था जब शर्त रखी गई? तो यहाँ पर option A twenty years, B twenty two years, C twenty three years, D twenty five years. तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है क्योंकि उस समय लॉयर की उम्र 25 साल की थी। नेक्स्ट वन है, अकॉर्डिंग टू द बेट, शर्त के अनुसार the lawyer had to remain in the cell four years. Lawyer को जेल के अंदर कितने साल रहना पड़ा था? तो यहाँ पर option A twenty, B ten, C twelve, D fifteen. तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है क्योंकि लॉयर को जेल के अंदर यानी कोठरी के अंदर 15 साल रहना पड़ा था। नेक्स्ट है, the bet was stake for an amount of million roubles, यानी कितने मिलियन रूबेल्स के लिए दाव लगाया गया था? A two, B three, C four, D five. तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है क्योंकि 2 मिलियन रूबल के लिए, रूबेल्स के लिए दाव लगाया गया था। नेक्स्ट है, most of the guests were against. ज़्यादातर गेस्ट जो ज़्यादातर मेहमान थे वो खिलाफ थे, यानी किस सज़ा के ख़िलाफ़ थे? A capital punishment, B life imprisonment, C both, D none of these. तो यहाँ पर ऑप्शन एक करेक्ट है क्योंकि सारे मेहमान जो थे वो मौत की सज़ा के ख़िलाफ़ थे। नेक्स्ट है, the banker decided to murder the. Banker ने मर्डर करने का इरादा कर लिया था। A guard, B servant, C gardener, D lawyer. तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है क्योंकि बैंकर ने लॉयर को मारने का इरादा कर लिया था। नेक्स्ट है how long was the initial bet, शुरुआती शर्त कितने वक्त के लिए थी? A two years, B five years, C five months, D fifteen years. तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि शुरुआती शर्त जो थी वो पाँच सालों के लिए थी। नेक्स्ट वन है in which season did the fateful bet take place, किस सीजन के अंदर किस्मत की शर्त लगी? यहाँ पर A summer season, B fall season, C winter season, D autumn season. तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है क्योंकि ऋतु के सीजन में ये शर्त लगी थी। नेक्स्ट वन है who was not at the party, party में कौन नहीं था? तो यहाँ पर ऑप्शन ए है the doctor, B the lawyer, C the banker, D the journalist. तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है क्योंकि पार्टी के अंदर डॉक्टर नहीं था। नेक्स्ट वन है who extended the length of the bet, bet की, बेट के यानी कि शर्त के समय को किसने बढ़ा दिया था? A the banker, B the sheriff, C the lawyer, D the doctor. तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि वकील ने पाँच साल से पंद्रह साल की सज़ा कर दी थी, जिसकी वजह से उसने स-, शर्त की बेट, शर्त के टाइम को बढ़ा दिया था। नेक्स्ट वन है who was the host, host कौन था यानी कि मेज़बान कौन था? A the reporter, B the banker, C the doctor, D the lawyer. तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि मेज़बान बैंकर था। नेक्स्ट है what does the banker believe in, banker किस चीज़ में विश्वास करता है? A capital punishment, B beheading, C trial by fire, D life imprisonment. तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है क्योंकि बैंकर मौत की सज़ा में बिलीव करता है। नेक्स्ट वन है if the lawyer had to choose, अगर वकील को चूज़ करना पड़ता विच वुड ही चूज़, तो वे क्या चूज़ करता? A death, B life imprisonment, C capital punishment, D none of the above. तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि वे लाइफ इम्प्रिजनमेंट को पसंद करता यानी उम्र कैद की सज़ा को पसंद करता। नेक्स्ट है what did the lawyer stake in the bet, lawyer ने किस चीज़ को दांव पर लगा दिया? A his freedom, B his life, C his millions, D his livelihood. तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है क्योंकि बैंकर ने अपनी आज़ादी को दांव पर लगा दिया था। नेक्स्ट वन है in the story the bet what was the weather like on the day the banker went to kill the lawyer.
In the the bet story के अंदर उस दिन मौसम कैसा था जिस दिन बैंकर लॉयर को मारने गया था? A it was raining and very cold, B it was sunny and very hot, C both A and B, D none of this. तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है क्योंकि उस दिन मौसम जो था बहुत ठंडा और बारिश हो रही थी। नेक्स्ट वन है the discussion about capital punishment and life imprisonment went on in a. मौत की सज़ा और उम्र कैद की सज़ा के बारे में बात चल रही थी। A club, B court, C home, D party. तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है क्योंकि ये बातें पार्टी के अंदर हो रही थी। नेक्स्ट वन है Anton Chekhov wrote almost stories. Anton Chekhov ने लगभग लिखी, यानी कितनी स्टोरीज लिखी? A six, B sixteen, C six hundred, D six thousand. तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि एंटन चेखव ने 600 कहानियाँ लिखी हैं। नेक्स्ट वन है why did the banker weep to read the notes of the lawyer. Lawyer के नोट्स पढ़कर बैंकर ने रोना क्यों शुरू कर दिया? A to read the notes, B because he was filled with guilt, C felt contempt for himself, D none of this. तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि वे दुख से भर गया था। नेक्स्ट वन है the period of confinement of the lawyer was from twelve o'clock of November fourteen eighteen and seventy two twelve o'clock of November. यानी वकील के वकील के कैद की अवधि चौदह नवंबर अठारह सौ सत्तर से बारह बजे, यानी कि चौदह नवंबर अठारह सौ सत्तर से और दूसरी कितनी थी? तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि उसकी जो कैद थी वो चौदह नवंबर अठारह सौ सत्तर से चौदह नवंबर अठारह सौ पिचासी तक थी। नेक्स्ट वन है who were the persons involved in the bet. शर्त के अंदर कौन लोग इन्वॉल्व थे यानी कि शामिल थे? A the banker, B the lawyer and a young man, C a rich and young young person, D all of the above. तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है क्योंकि इसके अंदर, इस शर्त के अंदर सब लोग मुलव्विस थे। नेक्स्ट वन है the bet is story about. The bet story बारे में थी। तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि द बेट स्टोरी बैंकर और लॉयर के बारे में थी। नेक्स्ट वन है who informed the banker that the lawyer had escaped from the bed from the cell. किसने जानकारी दी बैंकर को कि लॉयर बे जेल से भाग गया है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है क्योंकि ये जानकारी वॉचमैन ने दी थी। नेक्स्ट वन है what was the age of the lawyer when he escaped the lodge.
यानी लॉयर की उम्र क्या थी जब वे लॉज से भागा था, यानी कि कैद से भागा था। तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि उसकी उम्र उस समय 40 साल की थी। नेक्स्ट वन है when did Anton Chekhov die? Anton Chekhov की मृत्यु कब हुई? तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है क्योंकि एंटोन चेखव की मृत्यु 15 जुलाई 1904 को हुई थी। नेक्स्ट वन है where did the lawyer complete his bet? Lawyer ने अपनी शर्त कहाँ पूरी की? तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि लॉयर ने अपनी शर्त लॉज में पूरी की थी, क्योंकि बैंकर ने गार्डन के अंदर एक लॉज बनवा दिया था और उसमें ही उसने अपनी शर्त पूरी की थी। नेक्स्ट वन है who did not agree with the opinion of the guest? मेहमानों की राय से कौन सहमत नहीं था? तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है क्योंकि बैंकर सहमत नहीं था। नेक्स्ट वन और लास्ट वन है why did the banker lock the lawyer's note in his safe? Banker ने लॉयर के नोट्स को सेफ में क्यों बंद कर दिया था? तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है टू अवॉइड अननेसेसरी र्यूमर, गैर ज़रूरी र्यूमर को रोकने के लिए। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल ifti_sir को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.